Dhanraj Shorthand and Computer Training Academy DSSSB Stenographer Hindi dictation. कुल शब्द एक हज़ार, प्रतिलेखन संख्या नौ, गति सौ शब्द प्रति minute. Be ready, three two one start. बीसवीं सदी के मध्य में इस अवधि में पूरी दुनिया में दूरगामी परिवर्तन देखे गए। युद्ध और क्रांतियाँ हुई हैं। परिवर्तन की गति बहुत बढ़िया है। हम जो भी योजना बनाते हैं, जैसे कि यह पंचवर्षीय योजना, वह उन महान राजनीतिक, आर्थिक और तकनीकी परिवर्तनों के अधीन है जो हम देख रहे हैं। हम सभी के पास किसी न किसी प्रकार की विचारधारा है। हम दार्शनिक नहीं हो सकते हैं, लेकिन किसी प्रकार के दार्शनिक या वैचारिक दृष्टिकोण के बिना हमारे पास चीज़ों को मापने का पैमाना होगा, और फिर भी हमारी विचारधाराएं और जीवन दर्शन किसी तरह बीसवीं सदी के मध्य में फिट नहीं बैठते हैं। यह संभवतः इस तथ्य के कारण है कि यद्यपि तथ्य बदलते हैं और परिस्थितियां भिन्न हो जाती हैं, फिर भी हम पुरानी सोच पर कायम रहते हैं। मानव मन विलक्षण रूप से रूढ़िवादी है और यह आसानी से नहीं बदलता है। अगर मैं ऐसा कहने का साहस कर सकूं तो हम कुछ पुराने दार्शनिक या वैचारिक दृष्टिकोणों पर टिके हुए हैं। युद्ध का प्रश्न लीजिए। बहुत से लोग कहते हैं कि दुनिया में विभिन्न विकास के कारणों युद्ध का सवाल ही नहीं उठता या होना ही चाहिए, चाहे अच्छा हो या बुरा, अगर इससे आपको अपने उद्देश्य को साकार करने में मदद मिली। जब वह ऐसा नहीं करता, जब वास्तव में वह उल्टा करता है, तो किसी भी व्यक्ति को युद्ध में शामिल नहीं होना चाहिए। पैरा मैं समानांतर को थोड़ा आगे बढ़ाना चाहूँगा। यदि युद्ध परमाणु या अन्य अब कुछ ऐसा है जिसे केवल अत्यधिक मूर्खतापूर्ण माना जा सकता है, शीत युद्ध अधिक से अधिक बेतुका हो जाता है।
शीत युद्ध मौजूद यह चलता रहता है, लेकिन वास्तव में आज की परिस्थितियों में विश्लेषण करने पर इसका कोई अर्थ नहीं है। इसी तरह कुछ अन्य दृष्टिकोण, कुछ आर्थिक दृष्टिकोण जिनमें काफ़ी हद तक सच्चाई हो सकती है, वर्तमान परिस्थितियों के साथ सुरक्षित नहीं बैठते। पैरा आज का मुख्य तथा प्रौद्योगिकी की ज़बरदस्त वृद्धि समाज के उत्पादक तंत्र की ज़बरदस्त वृद्धि है जो मनुष्य के पास है और परमाणु ऊर्जा के रूप में होने की संभावना है। ये चीज़ें मात्रात्मक परिवर्तन नहीं है, बल्कि समाज में गुणात्मक परिवर्तन है। निस्संदेह भारत में हम तकनीकी क्रिया से बहुत अधिक प्रभावित नहीं हुए हैं। हमने इसके बारे में पढ़ा है, लेकिन हमें इसकी कोई वास्तविक अनुभूति नहीं है। हालांकि योजना बनाते समय हमें बड़े पैमाने पर धन के उत्पादन के लिए तकनीकी क्षेत्र में सोचना होगा। पैरा वे अब वार्षिक योजनाएं बनाने जा रहे हैं। प्रत्येक वर्ष 20 फरवरी को वार्षिक योजना की एक रिपोर्ट यहाँ रखी जाएगी जो उस वर्ष के लक्ष्यों का अधिक सटीक संकेत देगी। मुझे आशा है कि मैं अगले सत्र के दौरान दूसरी पंचवर्षीय योजना के पहले वर्ष की चालीसवीं वार्षिक योजना की रिपोर्ट इस सदन के समक्ष रख सकूंगा। हमने कहा है कि हमारा उद्देश्य समाज का समाजवादी स्वरूप बनाना है। हमें यह परिभाषित करने का प्रस्ताव नहीं करता कि इस संदर्भ में समाजवाद का क्या अर्थ है, क्योंकि हम किसी भी कठोर या सिद्धांतवादी सोच से बचना चाहते हैं। मैंने अपने जीवन में भी दुनिया को इतना बदलते देखा कि मैं अपने दिमाग को किसी भी कठोर सिद्धांत तक सीमित नहीं रखना चाहता। लेकिन मोटे तौर पर जब हम जीवन का समाजवादी पैटर्न कहते हैं तो हमारा क्या मतलब है? हमारा एक मतलब ऐसे समाज से है जिसमें समानता का अवसर हो और हर किसी के लिए अच्छा जीवन जीने की संभावना हो। जाहिर है इसे तब तक हासिल नहीं किया जा सकता जब तक कि हमारे पास अच्छे जीवन के मानक न हो। इसलिए हमें असमानताओं को दूर करने पर एक गुणवत्ता पर बहुत जोर देना होगा।
और यह हमेशा याद रखना होगा कि समाजवाद गरीबी को फैलाना नहीं है। आवश्यक बात यह है कि धन और उत्पादन होना चाहिए। पैरा अधिकतम सीमा के बारे में लगभग चर्चाएं हैं और कोई भी व्यक्ति स्वाभाविक रूप से इससे सहमत होता है क्योंकि वह असमानताओं को दूर करना चाहता है, लेकिन किसी को हमेशा यह याद रखना होगा कि बढ़ते समाज का प्राथमिक कार्य अधिक अन्न पैदा करना है, अन्यथा यह विकसित नहीं होगा और किसी के पास बांटने के लिए कुछ नहीं होगा। यदि सीमा निर्धारण की प्रक्रिया में या किसी प्रकार की समानता उत्पन्न करने की किसी अन्य विधि में आप धन संचय की इस क्रिया को रोकते हैं तो आप अपने उद्देश्य में विफल हो जाते हैं। इसलिए चाहे वह उद्योग हो या कृषि, एक और प्राथमिक परीक्षण यह है कि क्या आप देश का उत्पादन बढ़ाकर देश की संपत्ति जोड़ रहे हैं। यदि नहीं तो आप उस क्षेत्र में स्थिर हो जाएंगे। जैसा कि मुझे आशा है, हमें कभी न कभी छत के कुछ कृत्रिम निर्धारण के मार्ग का अनुसरण करने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि सैकड़ों मार्गों का पालन करने की आवश्यकता है जो धीरे धीरे हमें वहां ले जाते हैं। एक कृत्रिम प्रयास वास्तव में हमें पहुंचने से रोक सकता है। पैरा इसे याद रखें, जब हम योजना बनाते हैं, जब हम काम करते हैं तो हमारी जनसंख्या भी बढ़ती है। मैंने सदन को अगले 20 वर्ष में हमारी राष्ट्रीय आय का अनुमानित आंकड़ा मात्र दिया है। उस अवधि के अंत तक भारत की जनसंख्या लगभग 500 मिलियन होगी। जनसंख्या वृद्धि की यह दर बहुत अधिक नहीं है। पैरा यह स्पष्ट है कि यह हमारी मुख्य समस्याओं में से एक है। चेहरा बेरोजगारी है। यह एक भयानक मानवीय समस्या है जिसे हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। केवल बड़ी संख्या में व्यक्तियों को किसी प्रकार का व्यवसाय देने से अंततः रोजगार नहीं बढ़ता या बेरोजगारी कम नहीं होती।
यदि हम ऐसा सोचते हैं तो हम स्वयं को धोखा देते हैं। एक माननीय इस सदन के सदस्य ने सदन के बाहर टिप्पणी की, मेरा मानना है कि रेलवे को समाप्त करके बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार देने का एक अच्छा तरीका होगा। उस स्थिति में संभवतः कुछ कार की हाथ गाड़ियाँ होंगी। यदि बहुत से लोग उन्हें धक्का देंगे तो निस्संदेह उनमें से कुछ लोग उनमें बैठ जाएंगे। इस समस्या के प्रति यह पूरी तरह से गलत दृष्टिकोण होगा। रोजगार धन उत्पादन के नए और अधिक प्रभावी साधनों से आता है। पूर्ण विराम। सो, दोस्तों, ये थी हमारी आज की DSSSB Stenographer की dictation जो कि 100 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली गई थी। इस dictation का PDF प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel Dhanraj Shorthand Academy को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ से आपको इस dictation का PDF मिल जाएगा। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। धन्यवाद।